नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे channel PCMB digital Gurukul पर। आज हम लोग बात करेंगे दोस्तों 22 तारीख की वर्कशीट की, जो कि 138 नंबर है। Identifying patterns in daily life की डेली लाइफ में किस तरीके से हमें पैटर्न्स ढूँढने होते हैं या कोई ऐसी चीज़ें जो रिपीटेटिवली सेम तरीके से होती है उनके बारे में देखना है। सबसे पहले तो दोस्तों हम सभी को आज बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि आज श्रीनिवास रामानुजन का जन्मदिन है। वह एक महान गणितज्ञ थे, उनकी जयंती है। गणित के क्षेत्र में उनका योगदान हमेशा याद रखने के लिए हर साल 22 December को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य लोगों में मानवता के विकास के लिए गणित के महत्व में जागरूकता बढ़ाना है। इन्होंने अपने अद्भुत और विलक्षण ज्ञान से गणित के क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं। इन्हें गणित का जादूगर माना जाता है। कैलेंडर में जादू। जैसा कि आप जानते हैं कि श्रीनिवास रामानुजन जी का जन्म 22 December अठारह सौ सतासी को हुआ था। क्या आप कैलेंडर देखकर बता सकते हैं उस दिन कौन सा वार था? तो देखिए 22 December अठारह सौ सतासी, तो कौन सा वार था? थर्सडे या वीरवार या बृहस्पतिवार, जो भी आप लिखना चाहते हैं। आप इस महीने यानी अठारह सौ दो हज़ार बीस का कैलेंडर और December अठारह सौ सतासी का कैलेंडर देखें और देखें कि आपको कुछ सामान दिख रहा है। तो हाँ, हमें सामान दिख रहा है कि भाई अगर पहली तारीख एक थी थर्स किसी भी दिन, तो अगली मतलब थर्सडे को एक थी, फिर आठ आई, फिर पंद्रह आई, फिर बाईस, फिर उनतीस। तो देखिए एक आठ पंद्रह बाईस उनतीस, या दो नौ सोलह तेईस तीस, तो दो नौ सोलह तेईस तीस, क्योंकि हफ्ते में कितने दिन होते हैं? सात, तो हर बार ये चीज़ चलती रहती है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि सप्ताह में सात दिन होते हैं। ठीक है, ऐसा क्योंकि जगह हम लिखेंगे इसलिए हो रहा है कॉमा क्योंकि सप्ताह में सात दिन होते हैं। एक December अठारह सौ सतासी को वीरवार था, ठीक है, तो भाई बता सकते हैं अगला वीरवार की तारीख क्या होगी? एक जमा में सात, आठ बिना देखे बता सकते थे, सात जोड़ने थे बस, तो अगली तारीख कब होगी? आठ December अठारह सौ सतासी। आपने कैसा पता लगाया? सात दिन जोड़कर पता लगाया। ठीक है, अब देखिए आगे, हमारे आम से दिखने वाले कैलेंडर में बहुत सारे तथ्य होते हैं, जैसे कि अगर मैं किसी भी स्क्वायर बॉक्स को ले लूँ, जैसे मान लो ये मैंने चार कर दी यहाँ पे, तो अगर मैं इसको इससे जोड़ूं और इसको इससे जोड़ूं तो छः और चौदह बीस, तेरह और सात बीस, ये नंबर हमेशा बराबर आता है। या जैसे किन्हीं भी तीन नंबर को जोड़ लूँ, सत्रह चौबीस इकतीस, तेईस चौबीस पच्चीस, ऐसे तीन और ऐसे तीन, तो ये नंबर भी हमेशा बराबर आता है। देखिए जोड़कर आपने देखा है बहत्तर बीस बीस। इसके अलावा देखें कुछ जोड़कर, तो देखिए जैसे मान लीजिए मैं ये ले लेता हूँ, सही है, इसको इससे करा ग्यारह और तीन चौदह, दस और चार चौदह, या तीन तीन लेने हैं मान लीजिए मुझे तो भी सेम आएगा, ठीक है। तो देखो मज़ेदार बात हुई ना ये हमारे लिए कि अगर हम ऐसे स्क्वायर जोड़ते हैं तो बराबर आता है। अपनी जन्मतिथि लिखें। अब भाई जैसे मान लीजिए कोई भी बच्चा, कोई भी व्यक्ति अपनी बर्थ डेट बताना चाहता है तो वो लिख सकता है। क्या लिख सकता है? वो लिख सकता है एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे, ऐसा लिख देता है मान लो, है ना। जनवरी को हिंदी में लिखना चाहें तो हिंदी में लिख लीजिएगा बच्चों। तो अब आपको बताना है <clears throat> कि 2021 में आपका जन्मदिन किस दिन आएगा। तो भाई देखो 2021 में किस दिन आएगा कैसे पता चलेगा? बहुत आसानी से पता चल सकता है। जैसे 22 December को अगर हम December 2020 देखते हैं तो 31 December को तो थर्सडे है, तो 1 जनवरी को क्या होगा? शुक्रवार। क्या होगा? शुक्रवार, ठीक है। आप अपना जन्मदिन कैसे मनाते हैं? आपको क्या लगता है रामानुजन कैसे मनाते होंगे? मैं अपने जन्मदिन पर गरीबों में खाना बांटता हूँ, ठीक है। पहले तो ये रामानुजन कैसे बनाते होंगे, आपको क्या लगता है? तो आपको क्या की जगह क्या आ जाएगा, मुझे लगता है कि रामानुजन अपना जन्मदिन गरीबों में शिक्षा देकर मनाते होंगे। यहाँ गरीबों में की जगह क्या लिख देंगे बेटा, को तो और अच्छा रहेगा, गरीबों को शिक्षा देकर मनाते होंगे। तो अभी दोस्तों इसी के साथ ये worksheet हमारी पूरी होती है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ लगातार जुड़े रहने के लिए, हमारा सपोर्ट करने के लिए। Thank you so much, have a good day दोस्तों, टेक केयर।